Hello everyone, welcome to Genius IAS. आज की क्लास में हम एक नया कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। आज का जो हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा that will options contract. Options contract क्या होते हैं, ये किस तरीके से काम करते हैं, कितने टाइप्स के Option Contract होते हैं, ठीक है। आ, तो इन सभी चीज़ों के बारे में, इन सभी टॉपिक्स के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शंस के बारे में जानने से पहले हम बात करेंगे डेरिवेटिव्स की, ठीक है, because options is a part of derivatives, ठीक है। तो पहले हमें डेरिवेटिव्स के बारे में पता होना चाहिए। डेरिवेटिव्स क्या होता है? इट मीन्स कि कोई भी ऐसी चीज जिसकी वैल्यू डिराइव होती है, जिसकी कोई अपनी वैल्यू नहीं है, बल्कि जिसकी वैल्यू डिराइव हो रही है किसी अंडरलाइंग असेट की वजह से, ठीक है, उसे हम बोलेंगे डेरिवेटिव्स। फॉर एग्जाम्पल, हम एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल समझने के बाद आपको डेरिवेटिव्स का मीनिंग क्लियर हो जाएगा। देखिए, फॉर एग्जाम्पल एक तिजोरी है, उस तिजोरी में कुछ भी नहीं रखा है, उस तिजोरी की चाबी की क्या वैल्यू होगी? जीरो, क्योंकि उस तिजोरी में कुछ रखा ही नहीं है। जिस तिजोरी की वो चाबी है उस तिजोरी के अंदर कुछ नहीं रखा है, तो उस की की वैल्यू क्या होगी? जीरो होगी, ठीक है। लेकिन अगर उसी तिजोरी के अंदर एक लाख रुपए रखे हैं तो उस तिजोरी की चाबी की वैल्यू बढ़ जाएगी, हम उसको संभाल कर रखेंगे, क्योंकि जिस तिजोरी की वो चाबी है उस तिजोरी में एक लाख रुपए रखे हैं, ठीक है। तो यानी कि उस की की, उस चाबी की जो वैल्यू है वो कहाँ से डिराइव हो रही है? उसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है, बल्कि उसकी वैल्यू डिराइव हुई है कहाँ से? उस तिजोरी में रखे हुए पैसों की वजह से, ठीक है। तो कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसा प्रोडक्ट, ऐसी आइटम जिसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है, बट जिसकी वैल्यू डिराइव हो रही है किसी अंडरलाइंग असेट की वजह से। यहाँ पर डेरिवेटिव क्या है? वो की, जिसकी वैल्यू डिराइव हो रही है किसकी वजह से? अंडरलाइंग असेट की वजह से। यहाँ पर अंडरलाइंग असेट कौन सी है? उस तिजोरी में रखे हुए पैसे क्या हैं? अंडरलाइंग असेट, जिसकी वजह से उस चाबी की वैल्यू बढ़ रही है। वहीं अगर एक लाख रुपए की जगह एक करोड़ रुपए रखे हुए हैं तो उस चाबी की वैल्यू और ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है, हम उसे और ज्यादा संभाल कर रखेंगे, ठीक है। तो यानी कि उस चाबी की वैल्यू कहाँ से डिराइव हुई है? उस तिजोरी में रखे हुए पैसों से। तो यहाँ पर डेरिवेटिव क्या है? वो की, और अंडरलाइंग असेट क्या है? उस तिजोरी के रखे हुए पैसे। समझ रहे हो? तो यही होता है डेरिवेटिव। अनदर एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। मानकर चलो कि एक पेपर है, उस पेपर के ऊपर मैंने लिख दिया हंड्रेड रुपीज, ठीक है। एक मैंने हंड्रेड रुपी का नोट ले लिया, ठीक है। हंड्रेड रुपी का नोट मैं किसी को दूंगी तो मुझे हंड्रेड रुपीज वाले प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे, हंड्रेड रुपी की मैं कुछ आइटम परचेज कर पाऊंगी। लेकिन क्या जिस पेपर के ऊपर मैंने हंड्रेड रुपी खुद से लिख दिया, क्या उसके बदले में मैं कुछ परचेज कर पाऊंगी? नहीं कर पाऊंगी।
हैं दोनों ही पेपर, ठीक है, हैं तो दोनों ही पेपर ना, लेकिन एक के बदले में मैं हंड्रेड रुपीज की आइटम्स ले पा रही हूँ, लेकिन दूसरे के बदले में मुझे कुछ नहीं मिल सकता। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हंड्रेड रुपी का नोट है उस पर RBI गवर्नर के सिग्नेचर है, लेकिन दूसरे जो सिंगल एक नॉर्मल पेपर है जिसके ऊपर मैंने हंड्रेड रुपी लिख दिया उसके ऊपर RBI गवर्नर के सिग्नेचर नहीं है, जिसकी वजह से उसकी कोई वैल्यू नहीं है। लेकिन दूसरे हंड्रेड रुपी नोट पर एक इंपॉर्टेंट पर्सन के सिग्नेचर होने की वजह से उसकी वैल्यू बढ़ गई। यानी कि उस पेपर की कोई वैल्यू नहीं है खुद की, लेकिन उसकी वैल्यू डिराइव हुई है किससे? किसी अंडरलाइंग असेट की वजह से, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट पर्सन के साइन की वजह से उस पेपर की वैल्यू बढ़ गई, ठीक है। हम उसे संभाल कर रखेंगे लेकिन दूसरे पेपर को संभाल कर नहीं रखेंगे, ठीक है। तो वो क्या होते हैं? तो अगर आपको ये एग्जाम्पल समझ में आ गई तो इट मीन्स आपको डेरिवेटिव क्लियर हो गया, डेरिवेटिव समझ में आ गया आपको। डेरिवेटिव्स मीन्स वो सभी आइटम्स, वो सभी प्रोडक्ट्स जिनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है बट उसकी वैल्यू डिराइव हुई है किसी अंडरलाइंग असेट की वजह से, उसे हम बोलते हैं derivatives. I hope this is clear. देखिए, derivative is a product whose value is derived from the value of one or more basic variables which is known as basis like underlying asset, indexes or reference rate in a contractual manner. Clear? कोई भी ऐसी चीज, ऐसा प्रोडक्ट जिसकी वैल्यू किसी अनदर अंडरलाइंग असेट की वजह से डिराइव होती है, as a name suggest, derivative means किसी की वैल्यू किसी अनदर अंडरलाइंग असेट की वजह से डिराइव हो रही है, उसकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है। क्लियर? तो उसे हम बोलते हैं डेरिवेटिव्स। अब डेरिवेटिव्स तो आपको क्लियर हो गया, अब हम बात करते हैं डेरिवेटिव्स के टाइप्स की। डेरिवेटिव के टाइप्स में ही वो टॉपिक है जिसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। डेरिवेटिव्स के टाइप्स होते हैं forwards, futures, options and swaps. Basically four types होते हैं डेरिवेटिव्स के, forwards, futures, options and swaps. Clear? तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है ऑप्शंस, ठीक है। आज हम ऑप्शंस के बारे में पढ़ेंगे। ऑप्शंस को हम फर्दर क्लासिफाई करते हैं टू पार्ट्स में, that is call option and put option, ठीक है। उसके बारे में अभी हम डिटेल में जानेंगे। तो आज हम ऑप्शंस के बारे में डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखिए ऑप्शंस क्या होता है। ऑप्शंस मतलब एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो हम किसी पार्टी के साथ कर लेते हैं, जिस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या होता है, इस कॉन्ट्रैक्ट को एंटर करने से क्या होता है, ऑप्शन इज ए कॉन्ट्रैक्ट जिसके अंदर हम फ्यूचर में कोई भी एक पर्टिकुलर असेट को या फिर किसी भी चीज को फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर परचेज करने का, बाय या सेल करने का हम क्या कर लेते हैं, राइट परचेज कर लेते हैं। ऑप्शन इज ए कॉन्ट्रैक्ट जिसके अंदर हम एक फिक्स प्राइस पर और फिक्स फ्यूचर में एक फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बाय और सेल करने का राइट परचेज करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, options. Option is a right, not obligation.
This is the important thing that you have to consider about options कि ऑप्शंस जो है वो राइट हैं, कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। इस चीज़ के बारे में आप आगे जानोगे जब ऑप्शंस के बारे में आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ जाएगा, तब आप इस चीज़ के बारे में समझ जाओगे कि ऑप्शंस राइट हैं, ऑब्लिगेशन नहीं है। तो ऑप्शंस के मीनिंग में ही क्या है कि ऑप्शंस एक राइट है, ठीक है। Means option is a contract. हम एक पार्टी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि इन फ्यूचर, इन फ्यूचर हम इस पर्टिकुलर असेट को फिक्स प्राइस पर, फिक्स प्राइस जो कि उनके बीच में अब डिसाइड होगा कॉन्ट्रैक्ट साइन करते समय, फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर, ठीक है, फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर इस पर्टिकुलर असेट को बाय या फिर सेल करने का वो डिपेंड करता है पार्टीज के बीच में, जो ऑप्शन परचेज कर रहा है वो बाय करना चाहता है या वो सेल करना चाहता है, ठीक है। लेकिन बेसिकली Option Contract के अंदर क्या होता है, एक पर्टिकुलर पर्सन दूसरी पार्टी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है कि मैं इस पर्टिकुलर असेट को एक फिक्स प्राइस पर और फिक्स्ड डेट पर फ्यूचर में बाय या सेल जो भी होगा वो करने का राइट परचेज करता हूं, ठीक है। अब क्योंकि वो राइट परचेज कर रहा है दूसरी पार्टी से, तो उसके द्वारा दूसरी पार्टी को राइट लेने के बदले में कुछ अमाउंट पे किया जाता है which is known as fee, जिसे हम ऑप्शन प्रीमियम बोलते हैं, ऑप्शन फ्री या फिर ऑप्शन प्रीमियम। अभी हम ऑप्शन प्रीमियम के बारे में डिटेल में अ, समझेंगे, ठीक है। तो आपको इतना क्लियर हुआ, ऑप्शन का मतलब एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जिसके अंदर हम दूसरी पार्टी से फ्यूचर में एक पर्टिकुलर असेट को फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर, अ, बाय या सेल करने का राइट परचेज कर लेते हैं, उसे हम Option Contract बोलते हैं। यानी कि हमने दूसरी पार्टी से राइट परचेज करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, यानी कि मैंने क्या कर लिया, Option Contract एंटर कर लिया दूसरी पार्टी के साथ। क्लियर? अब जो Option Contract होते हैं उसका हम एक एग्जांपल लेकर चलते हैं। अब जो हमने राइट परचेज किया ना, जिस पर्सन ने दूसरी पार्टी के साथ Option Contract में एंटर हुआ और जिसने राइट परचेज किया दूसरी पार्टी को फी पे करी, अब उस पर्सन पर डिपेंड करता है कि फ्यूचर में जिस फिक्स डेट को मैंने वो राइट को, अ, यानी कि जिस फिक्स डेट को मैंने वो असेट बाय या सेल करने का राइट परचेज किया है, वो मेरे ऊपर है कि मैं उस राइट को यूज करूंगी या नहीं, मैं उस राइट को एक्सरसाइज करूंगी या नहीं, ये मुझ पर डिपेंड है, ठीक है।
समझो। और मैं अपने राइट को यूज कब करूंगी फ्यूचर में, जब मुझे प्रॉफिट हो रहा होगा, ठीक है। तो अभी हम ऑप्शंस के बारे में और ज़्यादा डिटेल में समझेंगे तो आपको ये बातें बहुत ही ईजिली समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ऑप्शन में एक पार्टी दूसरी पार्टी से राइट परचेज करती है। अब उस राइट को फ्यूचर में मैं उस फिक्स डेट पर यूज करूंगी या नहीं, यानी कि जो मैंने राइट एक्वायर किया है फी पे करके, उस राइट को मैं उस फिक्स डेट पर फ्यूचर में यूज़ करूंगी या नहीं, या फिर हम कह सकते हैं कि फ्यूचर में उस फिक्स डेट पर मैं उस असेट को परचेज करूंगी या नहीं, सेल करूंगी या नहीं, ये मुझ पर डिपेंड करता है। और मैं ये काम कब करूंगी, मैं अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज कब करूंगी, फिक्स डेट पर मैं अपने ऑप्शन को यूज़ कब करूंगी, राइट को यूज़ कब करूंगी, जब मुझे प्रॉफिट होगा। अब प्रॉफिट कैसे होगा वो हम आगे डिस्कस करेंगे। देखिए हम एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, ठीक है। देखो ऑप्शन में यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया गया है कि इसमें एक पर्सन होता है जो कि दूसरे पर्सन से एक पर्टिकुलर असेट को फिक्स प्राइस पर फिक्स प्राइस पर जो कि उनके बीच में डिसाइड होता है और फिक्स डेट पर परचेज करने का, परचेज या सेल करने का राइट एक्वायर कर लेता है, उसे हम बोलते हैं ऑप्शन। मैंने राइट एक्वायर किया, दो पार्टीज के बीच में Option Contract हुआ, लेकिन उस Option Contract के अंदर एक ऑप्शन बायर होता है, एक ऑप्शन सेलर होता है। ऑप्शन बायर ने राइट को परचेज किया है दूसरी पार्टी को फी पे करके, प्रीमियम पे करके, ठीक है। अभी आप सीख जाओगे इनके बारे में। देखिए एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा ऑप्शन के बारे में। देखिए एक पर्सन है अभिषेक, एक पर्सन है राहुल, ठीक है। अभिषेक एक पर्सन है और दूसरा पर्सन है राहुल जिसके पास एक बिल्डिंग है, ठीक है, ठीक है। उस बिल्डिंग की जो वैल्यू है दैट इज टेन लाख, ठीक है, दस लाख की वो बिल्डिंग है। अभिषेक क्या चाहता है, अभिषेक राहुल की इस बिल्डिंग को परचेज करना चाहता है। अभिषेक को ये लग रहा है कि फ्यूचर में हो सकता है इस बिल्डिंग के प्राइसेस जो है ना वो बढ़ जाएं, ठीक है। हो सकता है अभिषेक को क्या लग रहा है कि आफ्टर थ्री मंथ्स जो बिल्डिंग के प्राइस है ना वो बढ़ जाएंगे। अभिषेक को क्या लग रहा है कि तीन महीने बाद यहाँ पर एक इस बिल्डिंग के आसपास एक एयरपोर्ट बनेगा और उस बिल्डिंग के प्राइसेस जो है ना वो बढ़ जाएंगे, ठीक है। अभिषेक को ये लग रहा है। तो अभिषेक क्या सोच रहा है कि मैं अभी इस बिल्डिंग को परचेज कर लेता हूँ, लेकिन अब दूसरी तरफ उसे ये भी लग रहा है कि हो सकता है कि बिल्डिंग के प्राइसेस ना बढ़े, ठीक है, हो सकता है कि बिल्डिंग के प्राइसेस डाउन चले जाएं और मैं आज 10 लाख की परचेज कर लूं और हो सकता है 3 महीने बाद, अ, जो मेरी अजम्पशन है वो रॉन्ग हो जाए और प्राइसेस जो है वो डाउन चले जाएं, तो मुझे लॉस हो जाएगा, क्योंकि मैं अगर अब 10 लाख की परचेज कर लूंगा तो मुझे लॉस हो सकता है। तो उसने क्या किया, अब अगर उसे ये लग रहा है कि 3 महीने बाद प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो उसे अभी के अभी 10 लाख की परचेज कर लेनी चाहिए, प्रॉफिट, अ, उसे प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है, उसे परचेज कर लेनी चाहिए 10 लाख की। लेकिन उसे दूसरी तरफ ये भी लग रहा है कि हो सकता है कि प्राइसेस डाउन चले जाएं और उसे लॉस ना हो जाए। तो उसने क्या किया, उसने इमीडिएटली उस बिल्डिंग को 10 लाख की परचेज करने की बजाय उसने क्या किया, ऑप्शन परचेज कर लिया। ऑप्शन परचेज करने के लिए Option Contract में एंटर हो गया, वो किसके साथ, राहुल के साथ। यानी कि इन दोनों पार्टीज के बीच में Option Contract हो गया, ठीक है, जिसमें दोनों पार्टीज के बीच में Option Contract हुआ, जिसमें अभिषेक ने राहुल से जो कॉन्ट्रैक्ट किया उसमें अभिषेक ने राहुल को क्या कहा कि 3 महीने बाद मैं आपकी इस बिल्डिंग को 3 महीने बाद, दिस इज फिक्स डेट, 10 लाख की परचेज करूंगा, दिस इज फिक्स प्राइस। इन दोनों पार्टीज के बीच में जो Option Contract हुआ उसमें अभिषेक ने ऑप्शन परचेज किया राहुल से। अभी के अभी बिल्डिंग नहीं परचेज करी, ऑप्शन परचेज किया। अभिषेक ने राहुल को क्या कहा कि 3 महीने बाद यानी कि फ्यूचर में मैं आपकी इस बिल्डिंग को फिक्स प्राइस पर यानी कि 10 लाख पर ही, ठीक है, 10 लाख पर ही और फिक्स डेट पर यानी कि 3 महीने बाद की जो डेट होगी उस फिक्स डेट पर मैं परचेज करूंगा, ठीक है। तो यानी कि अभिषेक ने क्या किया, ऑप्शन परचेज कर लिया। अभिषेक ने ऑप्शन परचेज कर लिया किससे, राहुल से। यहां पर Option Contract हुआ दो पार्टीज के बीच में, जिसने ऑप्शन परचेज किया दैट इज ऑप्शन बायर, जिसने ऑप्शन सेल किया, अब इस पर्सन ने क्या किया, इसको ऑप्शन सेल कर दिया। अभिषेक ने राहुल के साथ क्या Option Contract किया कि 3 महीने बाद मैं आपकी इस बिल्डिंग को 10 लाख पर, अ, परचेज करने का राइट एक्वायर, राइट परचेज करना चाहता हूं, ठीक है। तो राहुल एग्री हो गया, ठीक है, राहुल एग्री हो गया, यानी कि अब अभिषेक ने राइट परचेज कर लिया ना, तो ये अभिषेक पर डिपेंड करता है कि वो उस राइट को फ्यूचर में यूज करेगा या नहीं, यानी कि 3 महीने बाद वो उस बिल्डिंग को परचेज करेगा या नहीं करेगा, ये उस पर डिपेंड करता है, क्योंकि उसने राइट परचेज किया, उसने ऑब्लिगेशन नहीं ली।
मैंने आपको बताया था Option Contract क्या देता है, ऑप्शन बायर को राइट देता है, ऑब्लिगेशन नहीं देता है, ठीक है। यानी कि उसकी ऑब्लिगेशन नहीं है तीन महीने बाद बिल्डिंग को परचेज करना ही करना है, उसने ऑप्शन परचेज किया, उसने राइट परचेज किया है, ठीक है। वो चाहे तो राइट को यूज कर लेगा तीन महीने बाद और बिल्डिंग परचेज कर लेगा, दस लाख की ही मिलेगी उसे। वो चाहे तो राइट को यूज ना भी करे, ठीक है, लेकिन उस राइट को एक्वायर करने के लिए उसने क्या किया, राहुल को कुछ अमाउंट पे किया होगा, क्योंकि राहुल इतना बड़ा रिस्क ले रहा है। राहुल आ, हो सकता है कि वहां पर एयरपोर्ट बन जाए और आ, बिल्डिंग के प्राइसेस और ज्यादा बढ़ जाएं, लेकिन राहुल ने तो उसे ऑप्शन दे दिया, उसे ऑप्शन सेल कर दिया। राहुल इस बात से एग्री हो गया कि अभिषेक जो है वो तीन महीने बाद इस बिल्डिंग को दस लाख में ही परचेज करेगा, और राहुल एग्री हो गया कि मैं इस बिल्डिंग को आपको दस लाख में ही सेल करूंगा तीन महीने बाद, ठीक है। तो यानी कि राहुल ने क्या किया, ऑप्शन सेल कर दिया। उसने इतना बड़ा रिस्क लिया ना कि हो सकता है कि फ्यूचर में प्राइजेस दस लाख से बढ़ जाएं उस बिल्डिंग के, ठीक है, लेकिन उसे तो तीन महीने बाद उसी दस लाख पर ही राहुल को, अभिषेक को वो बिल्डिंग सेल करनी पड़ेगी। तो राहुल के रिस्क लेने की वजह से, और राहुल ने अभिषेक को राइट दिया कि आप चाहे तो परचेज कर लेना, चाहे तो परचेज ना करना, लेकिन अगर आप परचेज करोगे तो आपको दस लाख में ही दी जाएगी। तो राहुल ने इतना बड़ा सेक्रीफाइस किया, उसे राइट दिया, और साथ ही बिल्डिंग के प्राइसेस बढ़ने पर जो उसे प्रॉफिट होना था उसने उस प्रॉफिट को भी छोड़ दिया। तो इस वजह से राहुल जो है वो अभिषेक को ऑप्शन सिर्फ तभी देगा, Option Contract के अंदर वो उसे ऑप्शन सिर्फ तभी सेल करेगा जब अभिषेक उसे क्या देगा, कुछ फी पे करेगा, which is known as option premium. तो ऑप्शन इसने परचेज किया, तो ऑप्शन परचेज करने के लिए वो क्या करेगा, राहुल को ऑप्शन प्रीमियम का अमाउंट देगा, ठीक है, ऑप्शन प्रीमियम का अमाउंट देगा जिसे हम ऑप्शन फी भी बोलते हैं। ऑप्शन फी अभिषेक ने राहुल को क्यों दी, बिकॉज राहुल ने अभिषेक को राइट दिया, ठीक है, और साथ ही राहुल ने इतना बड़ा रिस्क लिया कि फ्यूचर में प्राइसेस बढ़ जाएं तो उसे प्रॉफिट हो सकता था, लेकिन फिर भी उसने दस लाख में ही तीन महीने बाद उस बिल्डिंग को सेल करने का आ, के लिए वो एग्री हो गया, ठीक है, और उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर दिया। अब यहाँ पर अभिषेक ने ऑप्शन परचेज किया, ठीक है, अब उस पर डिपेंड करता है कि वो उस ऑप्शन को तीन महीने बाद यूज करेगा या नहीं, वो उस राइट को यूज करेगा या नहीं, और वो उस राइट को सिर्फ तभी यूज करता है, Option Contract के अंदर ऑप्शन बायर अपने राइट को सिर्फ तभी यूज करता है जब उसे प्रॉफिट होता है। अब उसे प्रॉफिट कब होगा, अगर उस बिल्डिंग के प्राइसेस जो हैं तीन महीने बाद बढ़ जाते हैं तो वो राइट को एक्वायर कर लेगा, राइट को यूज कर लेगा, तीन महीने बाद दस लाख में परचेज कर लेगा, ठीक है। यहाँ पर जो उसने पचास हजार मानकर चलो पचास हजार की उसने ऑप्शन प्रीमियम दे दी थी, ठीक है। अब अगर वो अपने राइट को यूज कर लेगा, मानकर चलो कि देखो वो अपने राइट को यूज कब करेगा, जब प्राइजेस जो हैं वो बढ़ जाएंगे। तीन महीने बाद अगर बिल्डिंग के प्राइजेस बढ़ जाते हैं तो वो अपने राइट को यूज कर लेगा, वो दस लाख में ही बिल्डिंग को परचेज करेगा। अगर बिल्डिंग के प्राइस मार्केट में उस बिल्डिंग के प्राइस पच्चीस लाख हो जाता है, ठीक है, मार्केट प्राइस हो गया पच्चीस लाख, लेकिन उसने एक्वायर करने का राइट लिया था दस लाख में, तो अगर मार्केट में प्राइजेस बढ़ जाते हैं, मार्केट प्राइस बढ़ जाता है देन ऑप्शन प्राइस से, तो वो क्या होगा, वो अपने ऑप्शन को यूज कर लेगा और उसे प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, पंद्रह लाख का उसे प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मार्केट प्राइस जो है, मानकर चलो मार्केट मार्केट प्राइस हो गया एट लाख का, ठीक है, मार्केट प्राइस हो गया एट लाख का, लेकिन उसने जो ऑप्शन लिया था उसमें क्या डिसाइड हुआ था कि दस लाख में उस बिल्डिंग को तीन महीने बाद परचेज करूंगा। मानकर चलो राहुल की जो बिल्डिंग थी जो उसने दस लाख में सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था, ठीक है, और अभिषेक ने दस लाख में परचेज करने का ऑप्शन परचेज करा था, तो अगर उस बिल्डिंग के प्राइजेस जो है ना वो दस लाख से कम होकर आठ लाख हो जाते हैं तीन महीने बाद, तो अभिषेक को तो लॉस होगा, ठीक है। अगर प्राइजेस बढ़ जाते हैं, मार्केट में प्राइस कम हो गए हैं, आठ लाख हो गए हैं उस बिल्डिंग के प्राइस, लेकिन उसने कॉन्ट्रैक्ट किया था कि वो दस लाख में परचेज करेगा, ठीक है, तो अब वो क्या करेगा, अब वो अपने राइट को यूज नहीं करेगा, यानी कि तीन महीने बाद जो बिल्डिंग आठ लाख की है वो दस लाख में क्यों परचेज करेगा, तो वो अपने ऑप्शन को यूज नहीं करेगा, वो अपने राइट को यूज नहीं करेगा जब प्राइजेस डाउन चले जाएंगे। अगर प्राइजेस डाउन चले गए तो वो क्या करेगा, राइट को यूज नहीं करेगा। अब राइट को यूज ना करने की वजह से अब जो उसने प्रीमियम पे कर रखी है राहुल को पहले से पचास हजार की, उसका उसे लॉस हो जाएगा। तो यहां पर लॉस हो जाएगा क्योंकि उसने राइट यूज नहीं किया, तो लॉस कितने का होगा, loss will be up to the amount of premium, up to the amount of premium, ठीक है। प्रॉफिट अगर वो राइट को यूज कर लेता, देखो ऑप्शन बायर जो है वो अपने राइट को सिर्फ तभी यूज करता है, अपने ऑप्शन को तभी यूज करता है जब उसे प्रॉफिट होता है, और उसे प्रॉफिट जो है वो एक फिक्स प्रॉफिट नहीं होता, प्रॉफिट जो है वो इनडेफिनाइट हो सकता है। लेकिन अगर एक ऑप्शन बायर जो है वो ऑप्शन को यूज नहीं करता क्योंकि उसे लॉस हो रहा है, तो जो लॉस अगर उसे होता है तो लो उसका लॉस सिर्फ up to the amount of premium ही रहेगा, ठीक है, समझ रहे हो। जैसे कि इंश्योरेंस के केस में होता है, हम इंश्योरेंस करा लेते हैं, ठीक है, हमें कितने का भी नुकसान हो, ठीक है, हमें कितने का भी नुकसान हो, तो इंश्योरेंस कंपनी बियर करती है, ठीक है। लेकिन अगर हमें नुकसान नहीं होता, मानकर चलो, देखो अगर हमें नुकसान हो गया, हमने अपनी प्रॉपर्टी का इंश्योरेंस करा लिया, ठीक है, और अगर हमें नुकसान हो गया, आ, मतलब वो प्रॉपर्टी जो है वो किसी मिस हैपनिंग की वजह से डैमेज हो जाती है, तो इंश्योरेंस कंपनी सारा क्लेम दे देगी, ठीक है, हमें प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन अगर हमारी प्रॉपर्टी के साथ कोई मिस हैपनिंग नहीं होती है, कोई ऐसा इंसिडेंट नहीं होता जिससे हमारी प्रॉपर्टी डैमेज हो जाए, तो क्या होगा, हमें क्या वो अमाउंट देंगे? नहीं देंगे ना। लेकिन हमें लॉस कितने का होगा? सिर्फ प्रीमियम के अमाउंट का, जो हमने इंश्योरेंस प्रीमियम दी। सेम वे से Option Contract के अंदर क्या होता है, जो ऑप्शन बायर है वो अपने ऑप्शन को यानी कि राइट को Option Contract करता है तो राइट एक्वायर कर लेता है, लेकिन फ्यूचर में उस राइट को यूज करेगा या नहीं करेगा ये उस पर डिपेंड करता है, और वो सिर्फ तभी राइट को यूज करता है जब उसे प्रॉफिट होता है, ठीक है। और उसका जो प्रॉफिट है वो इनडेफिनाइट हो सकता है। हो सकता है कि मार्केट प्राइस जो है वो 25 लाख से भी ज्यादा हो जाए, 50 लाख हो जाए उस बिल्डिंग का प्राइस, तो उसने तो 10 लाख में परचेज करने का राइट लिया है, ठीक है, उसे तो 10 लाख में ही मिलेगी। और मार्केट प्राइस अगर 50 लाख हो गया तो 40 लाख का उसे प्रॉफिट, यानी कि Option Contract के अंदर ऑप्शन बायर का जो प्रॉफिट है, ऑप्शन को वो एक्वायर कर रहा है क्योंकि उसे प्रॉफिट हो रहा है, और वो प्रॉफिट इनडेफिनाइट हो सकता है, कितना भी हो सकता है। लेकिन अगर ऑप्शन बायर को लॉस हो रहा है जिसकी वजह से वो आ, अपने ऑप्शन को यूज नहीं कर रहा, जो उसने राइट लिया है उसे यूज नहीं कर रहा, तो उसका जो लो राइट को यूज ना करने की वजह से उसका जो लॉस है वो सिर्फ और सिर्फ उतना है जितना प्रीमियम अमाउंट उसने पे किया है। अब अगर बिल्डिंग के प्राइसेस जो हैं वो 10 लाख से कम होकर मानकर चलो 2 लाख रुपए रह जाते हैं बिल्डिंग का प्राइस, ठीक है, सिर्फ 2 लाख रह जाता है, तो क्या होगा? क्या उसे आठ लाख का लॉस हो जाएगा? नहीं, क्योंकि उसने तो अभी बिल्डिंग परचेज ही नहीं करी, उसने तो सिर्फ ऑप्शन लिया था, ठीक है। वो राइट को सिर्फ तभी यूज करेगा जब उसे प्रॉफिट होगा। अगर उसे लॉस हो रहा है, मार्केट में उस उस चीज का प्राइस 2 लाख है, तो वो अपने कॉन्ट्रैक्ट को, अपने जो उसने राइट एक्वायर किया था उसको क्यों एक्सरसाइज करेगा? राइट को एक्सरसाइज नहीं करेगा अब वो, क्योंकि उसे लॉस हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर राइट यूज नहीं किया तो यहाँ पर अब उसे पूरे के पूरे 8 लाख का लॉस थोड़ी होगा अगर 2 लाख वैल्यू रह जाती है तो, क्योंकि उसने तो बिल्डिंग अभी परचेज ही नहीं करी ना, उसने सिर्फ प्रीमियम पे किया। प्रीमियम पे करने के बाद अगर वो राइट को यूज नहीं करता, ठीक है, अगर प्रीमियम पे करने के बाद वो राइट को यूज नहीं करता तो उसे सिर्फ और सिर्फ कितना लॉस होगा, up to the amount of premium. समझ रहे हो? तो ये होता है Option Contract. इस तरीके से आप अपनी डेली लाइफ में भी बहुत सारे Option Contract में एंटर होते हो, ठीक है। आप अपनी डेली लाइफ में भी काफी सारे Option Contract करते हो, जैसे कि आप मूवी टिकट परचेज करते हो, ठीक है, आप मूवी टिकट परचेज कर रहे हो तो वो जो मूवी दिखाने वाले हैं वो क्या कर रहे हैं, वो आपको मूवी टिकट सेल कर रहे हैं। आपने क्या किया, मतलब आपने Option Contract में एंटर हो गए कि इतने फिक्स प्राइस पर इस पर्टिकुलर टाइम पर आ, मैंने मूवी देखने का राइट परचेज कर लिया। अब मेरे पर डिपेंड है कि मैं उस टाइम पर मूवी देखने जाऊंगी या नहीं जाऊंगी, ठीक है। जैसे कि ट्रेन की टिकट्स आप परचेज करते हो, वो आपको, आपने ट्रेन की टिकट परचेज करी, आपने ऑप्शन परचेज कर लिया, आपने राइट ले लिया कि एक, इस फिक्स टाइम पर इतने फिक्स प्राइस पर मैंने अपने डेस्टिनेशन पर जाने का राइट ले लिया। अब वो मुझ पर डिपेंड करता है कि मैं आ, उस राइट को यूज़ करूंगी या नहीं करूंगी, यानी कि उस फिक्स टाइम पर मैं उस जर्नी को आ, उस जर्नी को कैरी ऑन करूंगी या नहीं करूंगी, ठीक है, वो मुझ पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर फेवरेबल सर्कमस्टांसेस होंगे तो मैं वो जर्नी को यूज़ करूंगी, अदरवाइज उन टिकट्स की कोई यूज़ नहीं रहेगी, ठीक है। और मुझे कितने का लॉस होगा, सिर्फ जितने की मैंने वो टिकट्स परचेज करी थी, ठीक है, जितना प्राइस मैंने पे किया था। तो सेम वे से यहाँ पर भी ऐसा ही होता है। ये Option Contract के बारे में मैंने आपको ब्रीफ ओवरव्यू दे दिया। I hope आपको इन एग्जाम्पल से समझ आया होगा Option Contract क्या होता है। इसमें एक पर्सन ऑप्शन परचेज करता है। अब इसके अंदर देखिए दो पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, एक होता है ऑप्शन बायर। देखो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो दो पार्टीज में तो होता ही है, तो इसमें एक होता है ऑप्शन बायर जो ऑप्शन परचेज कर रहा है, और दूसरा होता है ऑप्शन सेलर जिसे हम ऑप्शन राइटर भी बोलते हैं, जो कि ऑप्शन सेल करता है, ठीक है। अब जो ऑप्शन बायर है उसके पास राइट होता है। ऑप्शन बायर, जब दो पार्टीज Option Contract में एंटर होती हैं तो उसमें ऑप्शन बायर के पास राइट होता है कि वो ऑप्शन को यूज करेगा या नहीं करेगा, अपने राइट को एक्सरसाइज करेगा या नहीं करेगा फ्यूचर में फिक्स डेट पर। लेकिन जो ऑप्शन सेलर है, ऑप्शन राइटर है, उसकी ऑब्लिगेशन है, ऑप्शन बायर की ऑब्लिगेशन नहीं है। अब उसकी ऑब्लिगेशन थोड़ी है। अब मैंने मूवी टिकट्स परचेज करी, अब मेरी ऑब्लिगेशन थोड़ी है कि मुझे मूवी देखनी ही देखनी है, मेरा मन करेगा तो मैं देखूंगी, नहीं तो नहीं देखूंगी, ठीक है, समझ रहे हो। अब यहाँ पर अभिषेक ने ऑप्शन परचेज किया था ना, अभिषेक के ऊपर कोई ऑब्लिगेशन तो नहीं है ना कि उसे वो बिल्डिंग परचेज करनी ही करनी पड़ेगी। उसका मन करेगा, उसे प्रॉफिट होगा तो वो परचेज करेगा, नहीं तो वो नहीं परचेज करेगा और सिर्फ प्रीमियम के अमाउंट का उसे लॉस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन राइटर है, ऑप्शन सेलर या फिर ऑप्शन राइटर जो है, उसकी क्या होती है ऑब्लिगेशन। यानी कि अगर ऑप्शन बायर, दो पार्टीज के बीच में Option Contract हो रहा है, उसमें अगर ऑप्शन बायर फ्यूचर में फिक्स डेट पर ऑप्शन को यूज करना चाहता है, यानी कि अपने राइट को जो उसने राइट परचेज किया था उसको एक्सरसाइज करना चाहता है, तो ऑप्शन सेलर की यानी कि ऑप्शन राइटर की ऑब्लिगेशन है कि वो उसे उस राइट को यूज करने दे, ठीक है।
अब जैसे मैं आ, जैसे मूवी टिकट्स का ही हमने एग्जांपल लिया, अगर मैंने मूवी टिकट्स ली तो मैं बायर हूँ और वो जो थिएटर वाले हैं वो ऑप्शन सेलर हैं, ठीक है। अब मेरा तो राइट है कि मैं उस फिक्स टाइम पर मूवी देखूं या ना देखूं, ये मुझ पर डिपेंड करता है, और अगर नहीं देखूंगी तो जितने की मैंने टिकट परचेज करी उतने की मुझे लॉस हो जाएगा। लेकिन राइट तो मेरा है ना कि मैं देखूं या ना देखूं। लेकिन अगर मैं राइट को यूज करती हूँ, मूवी टिकट लेने के बाद अगर मैं राइट को एक्सरसाइज करती हूँ, अगर मैं फ्यूचर में जो मूवी का टाइम है, शो टाइम पर अगर मैं मूवी देखना देखना चाहती हूँ, राइट को एक्सरसाइज करना चाहती हूँ, तो जो थिएटर वाले हैं उनकी ऑब्लिगेशन है कि वो मूवी मुझे दिखाएं, ठीक है। सेम वे से यहाँ पर जो अभिषेक है, अभिषेक के पास तो राइट है कि तीन महीने बाद वो उस बिल्डिंग को परचेज करे या ना करे। अगर उसे प्रॉफिट हो रहा होगा तो परचेज कर लेगा, नहीं हो रहा होगा तो वो नहीं परचेज करेगा, और अगर नहीं एक्वायर करेगा, यानी कि अपने राइट को एक्सरसाइज नहीं करेगा वो तीन महीने बाद, तो उसे लॉस हो जाएगा सिर्फ प्रीमियम के अमाउंट का, ठीक है। लेकिन अगर वो तीन महीने बाद बिल्डिंग परचेज करना चाहता है, अपने राइट को एक्सरसाइज करना चाहता है, तो राहुल की ऑब्लिगेशन बनती है कि वो उसको बिल्डिंग सेल करेगा। राहुल मना नहीं कर सकता दस लाख में उसे बिल्डिंग सेल करने पे, समझ रहे हो। तो जो Option Contract होता है उसमें ऑप्शन बायर के पास राइट होता है, बट ऑप्शन सेलर की ऑब्लिगेशन होती है कि अगर बायर जो है वो राइट को एक्सरसाइज करना चाहता है तो ऑप्शन सेलर जो है वो उसको एक्सरसाइज करने दे, ठीक है। तो यहाँ पर दो पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं। Parties to option contracts are two parties, one is option buyer and second is option seller. यहाँ पर हमारे एग्जाम्पल में जो अभिषेक है वो क्या है, ऑप्शन बायर है, एंड हमारे एग्जाम्पल में जो राहुल है वो क्या है, ऑप्शन सेलर है, जिसे हम ऑप्शन राइटर भी बोलते हैं। अब ऑप्शन बायर ने ऑप्शन परचेज किया है, राइट परचेज किया है, और ये इस पर डिपेंड करता है कि ये राइट को यूज करे या ना करे। तो इस राइट को परचेज करने के लिए ऑप्शन बायर ने ऑप्शन सेलर को जो अमाउंट पे किया, that amount is known as option premium, ठीक है। तो ये कौन है, ये ऑप्शन बायर है, अभिषेक है, जिसने उस बिल्डिंग को परचेज करने का राइट लिया फ्यूचर में, ठीक है, कि अगर प्राइसेस जो है वो मार्केट में बढ़ जाएंगे तो मैं अपने ऑप्शन को यूज कर लूंगा, मैं दस लाख में वो बिल्डिंग परचेज कर लूंगा, और अगर मार्केट में प्राइस डाउन चले गए बिल्डिंग के तो मैं अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करूंगा। इस चीज का राइट लेने के लिए उसने क्या किया, प्रीमियम पे की ना, फी पे करी ऑप्शन सेलर को, क्योंकि ऑप्शन सेलर ने इतना बड़ा रिस्क लिया, हो सकता है कि तीन महीने बाद बिल्डिंग के प्राइसेस जो है ना वो बढ़ जाएं, ठीक है, लेकिन प्राइसेस बढ़ जाएंगे तो ऑप्शन बायर जो है वो तो अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेगा, लेकिन ऑप्शन सेलर को तो लॉस होगा ना। तो ऑप्शन सेलर ने इतना बड़ा रिस्क लिया, इस वजह से ऑप्शन सेलर राइट देने के लिए ऑप्शन बायर से अमाउंट चार्ज करता है, that is known as premium. तो ऑप्शन बायर जो है वो प्रीमियम पे करके राइट एक्वायर करता है, और ऑप्शन सेलर जो है वो प्रीमियम लेकर ऑब्लिगेशन बन जाती है उसकी, ठीक है।
वो प्रीमियम ले तो लेता है लेकिन उसकी ऑब्लिगेशन हो गई। अब उसने प्रीमियम ले लिया, उसने पचास हजार ले लिए, अब उसकी ऑब्लिगेशन बन गई कि चाहे मार्केट में तीन महीने बाद प्राइजेस बीस लाख हो जाएं दस से बढ़कर, फिर भी उसे तो दस लाख में ही सेल करनी पड़ेगी, उसकी ऑब्लिगेशन हो गई है अब, ठीक है। वो प्रीमियम लेकर ऑब्लिगेटरी हो जाता है इसके टुवर्ड्स, और ये जो है ये प्रीमियम पे करके राइट ले लेता है, समझ रहे हो। आगे देखिए Option Contract में क्या होता है, option writer and option buyer. जो ऑप्शन राइटर है जिसे हम ऑप्शन सेलर बोलते हैं, ठीक है, जो ऑप्शन सेलर है वो क्या करता है, प्रीमियम रिसीव करता है। ऑप्शन बायर जो है वो प्रीमियम पे करता है ऑप्शन सेलर को, ठीक है। दोनों के बीच में ये Option Contract हुआ जिसमें बायर ने ऑप्शन राइटर को, सेलर को प्रीमियम पे करी और राइटर ने क्या किया, ऑप्शन सेल किया किसको, ऑप्शन बायर को, ठीक है। इसने प्रीमियम लेकर ऑप्शन सेल किया, इसने प्रीमियम पे करके राइट ले लिया, ऑप्शन ले लिया, ठीक है। तो ऑप्शन क्या है, ऑप्शन का मतलब एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो दो पार्टीज के बीच में होता है जिसमें एक option buyer and another is option seller और ऑप्शन राइटर, जिसमें ऑप्शन बायर जो है वो एक फ्यूचर में एक पर्टिकुलर कमोडिटी को फिक्स प्राइस पर और फिक्स डेट पर बाय या सेल करने का राइट एक्वायर कर लेता है by paying a fee to option writer, that fee is known as option premium. Clear? तो अब हम बात करते हैं टाइप्स कितने होते हैं Option Contract के। दो टाइप्स होते हैं, types of options. Basically there are two types, call option and put option, ठीक है। दो टाइप्स होते हैं ऑप्शन के, call option and put option. Call option का आ, क्या मतलब होता है, call option means option to buy and put option means option और राइट टू सेल, ठीक है। अगर जो ऑप्शन बायर है वो फ्यूचर में एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट को या फिर एक पर्टिकुलर असेट को एक फिक्स प्राइस पर फिक्स टाइम पर परचेज करने का राइट एक्वायर कर लेता है तो उसे हम बोलते हैं कॉल ऑप्शन। किसी पर्टिकुलर असेट को फ्यूचर में फिक्स प्राइस पर फिक्स टाइम पर परचेज करने का राइट अगर हम एक्वायर कर रहे हैं दूसरे पर्सन से तो वो क्या होगा, कॉल ऑप्शन। यहाँ पर हमारा जो प्रीवियस एग्जांपल था उसमें अभिषेक ने क्या किया, कॉल ऑप्शन परचेज किया, क्योंकि अभिषेक ने फ्यूचर में उस बिल्डिंग को 10 लाख में और तीन महीने बाद राहुल से परचेज करने का राइट एक्वायर कर लिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा एग्जाम्पल था उसमें क्या था? कॉल ऑप्शन, ठीक है। पुट ऑप्शन क्या होता है? जब एक ऑप्शन बायर है, ऑप्शन बायर है, चीज का तो सेलर है, जो कमोडिटी है, जो असेट है, उसको तो वो सेल कर रहा है, लेकिन ऑप्शन को एक्वायर कर रहा है, ऑप्शन को बाय कर रहा है। तो जब एक ऑप्शन बायर एक पर्टिकुलर असेट को फ्यूचर में फिक्स टाइम पर और फिक्स डेट पर सेल करने का राइट परचेज कर लेता है तो उसे हम बोलते हैं ऑप्शन, पुट ऑप्शन, ठीक है। पुट ऑप्शन जिसमें जो पुट ऑप्शन में क्या होता है, जो ऑप्शन बायर है वो पर्टिकुलर असेट को फ्यूचर में फिक्स डेट पर, फिक्स टाइम पर, फिक्स प्राइस पर सेल करने का राइट परचेज कर लेता है। यहाँ पर आपने क्या ध्यान रखना है कि पर्टिकुलर असेट को तो वो सेल करेगा, लेकिन ऑप्शन को उसने परचेज किया तो अब उसका आ, उसका राइट बन गया, उसकी ऑब्लिगेशन नहीं है कि उसने सेल करना ही करना है। मानकर चलो कि यहाँ पर इस हमारे प्रीवियस एग्जाम्पल में राहुल जो है वो ऑप्शन बायर होता और अभिषेक जो है वो ऑप्शन सेलर होता, ठीक है। तो अब यहाँ पर राहुल की, राहुल को राइट मिल जाता कि फ्यूचर में वो आ, दस लाख में उस बिल्डिंग को आ, अभिषेक को सेल करेगा या नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन अभिषेक की ऑब्लिगेशन होती कि उसने तो परचेज करना ही करना है दस लाख में, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो ऑप्शन बायर है वो कौन है, वो कम्युनिटी को सेल कर रहा है, यानी कि बिल्डिंग को सेल करने वाला पर्सन अगर ऑप्शन को परचेज कर लेगा तो उस केस में उसको राइट मिल जाएगा कि फ्यूचर में जिस डेट को आ, उनके बीच में जिस डेट का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उस डेट को वो उस कमोडिटी को या फिर असेट को सेल करे या ना करे, वो उस पर डिपेंड करेगा। और वो उसे कब सेल करेगा, जब उसे प्रॉफिट होगा। यानी कि अगर हमारे प्रीवियस एग्जांपल में उस बिल्डिंग का जो प्राइस है, उस बिल्डिंग का अगर वहां पर कॉल ऑप्शन की बजाय पुट ऑप्शन हो, यानी कि राहुल जो है वो ऑप्शन बायर हो और अभिषेक ऑप्शन सेलर हो, तो राहुल को राइट मिल जाएगा ना कि फ्यूचर में वो उस बिल्डिंग को सेल करे या ना करे दस लाख में। लेकिन अभिषेक की ऑब्लिगेशन हो जाएगी कि उसे तो दस लाख, उसे तो परचेज करनी ही करनी है, ठीक है। अगर राहुल सेल करता है तो उसे तो परचेज करनी ही करनी पड़ेगी, यानी कि ऑप्शन बायर का राइट होता है कि राइट को एक्वायर करे, एक्सरसाइज करे या ना करे, लेकिन ऑप्शन सेलर की ऑब्लिगेशन होती है कि अगर ऑप्शन, ऑप्शन बायर जो है वो राइट को एक्सरसाइज कर रहा है तो उसे तो उसको राइट को अपनी ऑब्लिगेशन को फुलफिल करना ही करना है। यानी कि अगर राहुल जो है उस पर डिपेंड करता है कि वो सेल करेगा या नहीं करेगा, अगर प्रॉफिट होगा तो वो सेल करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। राहुल के पास राइट है कि वो सेल करे या ना करे, लेकिन अभिषेक की ऑब्लिगेशन है कि अगर राहुल सेल करना चाह रहा है, अगर राहुल अपने राइट को एक्सरसाइज करना चाह रहा है, सेल करना चाह रहा है, तो अभिषेक को तो लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। अब राहुल जो है, मानकर चलो प्रीवियस एग्जांपल में पुट ऑप्शन है और राहुल जो है वो अपने ऑप्शन को कब एक्सरसाइज करेगा। देखिए अगर बिल्डिंग का जो मार्केट प्राइस है, मानकर चलो मार्केट प्राइस जो है वो कम हो जाता है, उस बिल्डिंग का मार्केट प्राइस, प्राइस जो है वो पांच लाख हो जाता है, लेकिन हमारा ऑप्शन प्राइस क्या है, दस लाख।
तो अब राहुल क्या करेगा? अगर राहुल ऑप्शन बायर हो तो राहुल क्या करेगा? अपने राइट को यूज करेगा क्योंकि उसे प्रॉफिट हो रहा है। यूज द राइट, क्योंकि जहां मार्केट में उसे उसकी वो चीज पांच लाख में जा रही है, वहीं जो उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था उसमें उसकी चीज दस लाख में जा रही है, तो वो अपने ऑप्शन को यूज करेगा। अब राहुल, अब जो अभिषेक है वो मना नहीं कर सकता है, ठीक है। अब आपने उस एग्जाम्पल को पुट ऑप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, ठीक है। यहाँ पर राहुल ऑप्शन राइटर है, सॉरी ऑप्शन बायर है, और अभिषेक जो है वो ऑप्शन राइटर है, ऑप्शन सेलर है। अब अगर मार्केट में उसकी बिल्डिंग का जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा डाउन चला जाता है और उसने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था राहुल के साथ कि वो उस बिल्डिंग को दस लाख में सेल करेगा, तो अब जो ऑप्शन बायर है यानी कि राहुल, वो तो अपने राइट को यूज़ कर लेगा, लेकिन अब यहाँ पर जो अभिषेक है वो इस बात से मना नहीं कर सकता। अभिषेक की अब ऑब्लिगेशन है कि भले ही मार्केट में पाँच लाख की वो चीज़ मिल रही है, लेकिन उसे दस लाख में ही परचेज करनी पड़ेगी, वो मना नहीं कर सकता। अब कब जो ऑप्शन बायर है, पुट ऑप्शन के केस में अगर हम उस एग्जाम्पल को लें तो ऑप्शन बायर अपने राइट को यूज कब नहीं करेगा? अगर मार्केट प्राइस जो है वो पंद्रह लाख हो जाता है और ऑप्शन प्राइस जो है वो दस लाख है, ठीक है, तो वो क्या करेगा? नॉट यूज द राइट. जहां मार्केट में उसकी चीज पंद्रह लाख में जा रही है, वहीं उसने Option Contract में उसने आ, क्या एग्री हुआ वो कि वो दस लाख में सेल करेगा। उसने आ, यानी कि उसने ये ऑप्शन लिया था कि वो दस लाख में सेल कर सकता है या नहीं कर सकता है, ये उस पर डिपेंड करता है। अगर उस प्रॉफिट होगा तो वो दस लाख में सेल करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। यानी कि अगर मार्केट में प्राइस बढ़ जाते हैं, पंद्रह लाख की बिक रही है और ऑप्शन के जो कॉन्ट्रैक्ट था उसके अंदर उसने ये राइट लिया था कि वो दस लाख में परचे दस लाख में सेल करेगा, तो अब वो क्या करेगा, इस केस में वो अपने ऑप्शन को यूज़ नहीं करेगा क्योंकि मार्केट में उसकी जो चीज़ है वो ज़्यादा वैल्यू में जाएगी, ज़्यादा अमाउंट पर सेल होगी, ठीक है, तो इस केस में वो अपने ऑप्शन को यूज़ नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन अगर अब यहाँ पर जो वो ऑप्शन को यूज़ नहीं कर रहा तो उसने जो प्रीमियम पे की होगी उतने प्रीमियम के अमाउंट का उसे लॉस हो जाएगा, लेकिन अगर उसे प्रॉफिट होता है तो अनलिमिटेड प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा call option and put option. देखिए बच्चों, एक बार हम ये देख लेते हैं कि call option and put option दोनों के केस में कब ऑप्शन बायर के द्वारा राइट को यूज किया जाता है या नहीं किया जाता। देखो कॉल ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है वो राइट को यूज करेगा कब? कॉल ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है वो आ, अपने राइट को कब यूज करेगा? अगर मार्केट प्राइस जो है वो ज़्यादा हो जाए और ऑप्शन प्राइस जो है वो कम है। मार्केट में वो चीज़ पंद्रह लाख की है और हमें वो चीज़ दस लाख की मिल रही है, तो वो अपने राइट को यूज़ कर लेगा क्योंकि कॉल ऑप्शन है, परचेज का ऑप्शन है। कब वो राइट को यूज़ नहीं करेगा?
कॉल ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है अभिषेक जो है वो कब अपने राइट को यूज नहीं करेगा? अगर मार्केट प्राइस जो है वो है चार लाख, मार्केट प्राइस अगर कम हो जाता है और ऑप्शन प्राइस जो है वो ज़्यादा है दस लाख, ठीक है, यानी कि मार्केट में वो चीज़ चार लाख की हो गई है तो वो दस लाख की क्यों परचेज करेगा, ठीक है। तो ऑप्शन को यूज़ ना करने की वजह से यहाँ पर जो उसे लॉस होगा वो कितना होगा, सिर्फ प्रीमियम, और ऑप्शन को यूज़ करेगा जब वो तो उसे जो प्रॉफिट हो रहा है वो अनलिमिटेड हो सकता है। क्लियर? इतनी बात क्लियर है। अब हम बात करते हैं पुट ऑप्शन की। पुट ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है जिसने सेल करने का राइट एक्वायर किया है वो कब राइट को यूज करेगा, वो अपने ऑप्शन को या अपने राइट को कब यूज करेगा? जब मार्केट प्राइस जो है वो अपने राइट को तब यूज करेगा जब मार्केट प्राइस कम हो जाता है, यानी कि मार्केट प्राइस हो गया चीज का दो लाख, ठीक है, और ऑप्शन प्राइस कितना है, ज्यादा है दस लाख। जब मार्केट में उसकी चीज दो लाख की बिक रही है और ऑप्शन में कॉन्ट्रैक्ट में उसकी चीज दस लाख में जा रही है तो वो अपने राइट को ऑब्वियसली यूज करेगा, ठीक है। तो इस केस में जो उसे प्रॉफिट होगा वो कितना हो जाएगा, अनलिमिटेड, कितना भी प्रॉफिट हो सकता है क्योंकि मार्केट प्राइस कितना भी डाउन जा सकता है, ठीक है। और पुट ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है, जो ऑप्शन बायर है वो कब अपने राइट को यूज नहीं करेगा? पुट ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है वो अपने राइट को कब यूज नहीं करेगा, जब मार्केट प्राइस जो है वो बढ़ जाएंगे, ठीक है, और ऑप्शन प्राइस जो है वो कम है। ऑप्शन प्राइस दस लाख है और मार्केट में उसकी चीज़ बीस लाख में जा रही है, तो जब मार्केट में उसकी चीज़ बीस लाख की जा रही है तो वो कॉन्ट्रैक्ट में, कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग अपने चीज़ को दस लाख में क्यों सेल करेगा, ठीक है। तो पुट ऑप्शन के केस में जो ऑप्शन बायर है वो अपने राइट को कब यूज नहीं करेगा, अगर मार्केट प्राइस ज़्यादा है और ऑप्शन प्राइस कम है। तो इस केस में जो उसे लॉस होगा अपने ऑप्शन को, अपने राइट को एक्सरसाइज ना करने की वजह से जो उसे लॉस होगा वो कितना होगा, up to the amount of premium. Clear? तो आई होप आपको ये ऑप्शन के बारे में जो आज हमने डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स डिस्कस किए, अलग-अलग कॉन्सेप्ट से हमने Option Contracts को समझा, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। So this was all about a type of derivatives, that is option, call option and put option. Call option means option to buy and put option means option to sell. Clear? So this was all about options, options contracts. Thank you so much.